ये एक मूर्ख कौए की कहानी है। रामपुर गांव में एक पीपल के पेड़ पर उस कौए का घर था। कौआ हमेशा की तरह आज भी खाना के तलाश में उड़कर एक घर के बाहर जाकर बैठ जाता है। पर थोड़ा देर में घर के अंदर से कौए को पत्थर से मारकर भगा देता है। कौआ उधर से उड़कर वापस पेड़ पर आ जाता है और सोचता है, मैं जिधर भी जाता हूँ इंसान मुझसे नफरत करता है, मुझे उधर से भगा देता है, मैं काला हूँ इसलिए। कौआ ये सब सोचकर फिर से खाना का तलाश में उड़ जाता है। कौआ आसमान पर उड़ रहा होता है, उसी वक्त उसको एक हंस दिखता है। कौआ उस हंस के पास जाकर बोलता है, हंस भैया, तुम और तुम्हारा रंग कितना सुंदर है, इंसान तुमको देखकर कितना खुश होते होंगे और मुझे दूर से ही भगा देते हैं। उसका बाद हंस बोलता है, मेरा रंग तो सिर्फ एक है, सफ़ेद। मुझसे ज़्यादा सुंदर रंग तो तोते का पास होता है। कौआ हंस का बात सुनकर तोते से मिलने के लिए उधर से चल पड़ता है। तोता कौए को जैसे ही मिलता है, कौआ तोते से बोलता है, तोता भाई, तुम और तुम्हारा रंग कितना सुंदर है, इंसान तुमको देखकर कितना खुश होते होंगे और मुझे दूर से ही भगा देते हैं। तब तोता बोलता है, मेरा रंग तो मोर के सामने कुछ भी नहीं, मोर तो मुझसे भी ज़्यादा सुंदर है। तोते का बात सुनकर कौआ मोर से मिलने के लिए उधर से उड़ चल पड़ता है। मोर भैया, तुम्हारा रंग सबसे ज़्यादा सुंदर है, तुम्हें इंसान देखते होंगे तो कितना खुश होता होगा और मुझे इंसान दूर से ही भगा देता है, मैं काला हूँ इसलिए। कौए का बात सुनकर मोर बोलता है, कौआ भाई, इस पूरी दुनिया में तुम बहुत भाग्यशाली हो, तुम्हारी रंग का कारण से इंसान तुम्हें नहीं पकड़ता और तुम्हारी शिकार भी नहीं करता।
और मुझे देखो, मेरा सुंदर रंग का कारण मेरा पूरा परिवार छीन लिया। इस रंग का कारण हम सबका बहुत शिकार होता है, क्या पता मेरा भी कब शिकार हो जाए। कौवा ये सब सुनने के बाद मोर को शुक्रिया अदा कर कर वापस पीपल के पेड़ पर आकर बैठ जाता है और भगवान को शुक्रिया अदा करता है मुझे काला रंग बनाने के लिए। किसी दूर एक गांव में एक व्यापारी और उसका एक गधा साथ रहता था। रोज की तरह आज भी व्यापारी गधे की पीठ पर चावलों की बोरी ले जाकर रख देता है। दोनों साथ में बाजार की तरफ निकलते हैं। व्यापारी गधे से बहुत प्यार करता है और उसे खूब अच्छा से रखता है। दोनों का जीवन व्यापार से बहुत अच्छा चल रहा होता है। बीच में एक नदी पड़ता है। बाजार पुगने के बाद चावलों का व्यापारी से बेच देता है और फिर बाद में वापस घर की तरफ रवाना हो जाता है व्यापारी और गधा। घर आने के बाद व्यापारी सोचता है कल से नमक ले जाकर बेचूंगा क्योंकि बाजार पर नमक का बहुत कमी हो। और गधे ने भी बाजार से आने के बाद खाना खा के बहुत अच्छा नींद ली। सुबह उठकर व्यापारी ने गधे की पीठ पर नमक की बोरी रख देता है और दोनों साथ में बाजार का तरफ चला जाता है। बाजार पुगने का बाद दूसरे व्यापारी से नमक बेच देता है। व्यापारी को बहुत अच्छा फायदा होता है नमक बेचकर। दोनों घर आकर खाकर सो जाता है।
फिर सुबह उठकर व्यापारी ने गधे की पीठ पर नमक की बोरी रख देता है और दोनों साथ में बाजार की तरफ चला जाता है। गधा जैसे नदी पार करता है उसका पाँव पिछल जाता है और गधा पानी में गिर जाता है। गधा पानी में गिरने के कारण से नमक सब पघिल कर बह जाता है। गधा नदी में गिरने के बाद व्यापारी जैसे तैसे करके गधा को नदी का बाहर निकाल देता है। अरे वाह, बोरी अभी भी मेरी पीठ पर है, पर उसका वजन मुझे क्यों पता नहीं चल रहा। जरूर इस नदी में कोई जादुई शक्ति है। अरे वाह, अरे वाह। मूर्ख गधा ये नहीं जानता था कि नदी में कोई जादुई शक्ति नहीं थी, बल्कि जब वो गिरा बोरियों का सारा नमक पानी में घुल गया, इसलिए उसे हल्का महसूस हो रहा था। नमक पानी में घुल जाने से व्यापारी बाजार नहीं जा सका, घर वापस आना पड़ा। अगला सुबह व्यापारी ने फिर से गधे के पीठ पर नमक का बोरियों लाद दिया और बाजार का तरफ निकल गया। थोड़ा देर में व्यापारी नदी का पास पुग जाता है। व्यापारी देखता है गधा फिर से पानी में गिर जाता है और सारा नमक पानी में घुल कर बह जाता है। मूर्ख गधा मन ही मन सोचता है, आज भी काम पर बाजार नहीं जाना पड़ा, फिर वापस घर जाऊंगा। व्यापारी घर आने का वक्त मन में सोचता है, गधे को सबक सिखाना पड़ेगा। 2 दिन से नदी में जाकर गिर जाता है, जिस कारण सारा बोरी का नमक पानी में मिलकर बह जाता है। इसलिए आज सुबह व्यापारी ने गधे के पीठ पर नमक के बदले रुई की बोरी लाद देती है और बाजार की तरफ चला जाता है। थोड़ा देर में व्यापारी नदी के पास पुगता है। व्यापारी को गधा का नाटक मालूम है, इसलिए व्यापारी नदी के किनारे खड़ा होकर देख रहा होता है। गधा फिर से नदी में जाकर बैठ जाता है। पर मूर्ख गधा को कौन समझाए कि व्यापारी ने नून के बदले रुई की बोरी रख दी है। इस बार गधा बुरी तरह फंस जाता है। पानी में गिरने से रुई की बोरी पानी से भर जाता है, जिस कारण गधा उठ नहीं सकता। व्यापारी ये सब देखकर गधे को बोलता है, मैंने तुमको कितना प्यार से रखा, खाना खिलाया, तुम्हारी सेवा की, पर तुमने मेरा बहुत नुकसान कराया, इसलिए मैंने तुमको सबक सिखाने के लिए ये सब किया। उसके बाद व्यापारी ने पानी में जाके गधे को बाहर निकाला। फिर उस दिन के बाद गधे ने पानी में बैठने की हिम्मत नहीं की और व्यापारी का साथ बाजार जाकर अनाज बेचकर वापस घर आता था।